Assalamualaikum, welcome to my cooking channel cook with Shireen Khazi. आज मैं बना रही हूँ panipurimagic treat। देखिए सब कुछ इसमें आपको रेडीमेड ही मिल जाएगा और आप इतना सब कुछ 10 मिनट के अंदर ही आप इसको अच्छे से बना लोगे। आपको इसमें पुदीने का पानी और खट्टा मीठा पानी, खजूर की इमली की चटनी और पूरियाँ सब कुछ आपको रेडीमेड ही मिल जाएंगी। आपको सिर्फ आलू का स्टफिंग ही आपको रेडी करना होगा। तो चलिए इसको देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। तो ये है panipurimagic treat box. आपको किराने स्टोर में या फिर सुपरमार्केट में आपको ये बहुत इजी से मिल जाएगा। आपको इसमें पूरी खट्टा मीठा पानी का पाउडर, इमली की चटनी और पूरी सब कुछ इसमें रेडीमेड ही मिल जाएगा आपको। और दूसरी तरफ सब कुछ लिखा हुआ है कि इसको कैसे बनाते हैं और मैं आगे भी दिखाऊंगी आपको इसको कैसे बनाते हैं। और ये 220 ग्राम का है और 60 रुपीज़ का मिल जाएगा आपको। चलिए अभी हम बॉक्स को ओपन कर लेंगे, देख लेंगे इसमें क्या-क्या है। देखिए मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया है। ये है खट्टा मीठा इमली का पानी का पाउडर और इसमें है पुदीना पानी का पाउडर और खजूर, खजूर और इमली की चटनी और ये है पूरियाँ। तो चलिए इन सबको बना लेंगे बहुत इजी तरीके से। देखिए मैंने भी इधर एक बाउल ले लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे खट्टा मीठा इमली का पा-, पाउडर। देखिए मैंने बाउल में पाउडर को डाल दिया है। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें और एक गिलास पानी डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको गाढ़ा चाहिए तो पानी कम डालें। देखिए मैंने इतना पतला रखा है इसको। देखिए एक मिनट में ही खट्टा मीठा पानी बन के रेडी है। चलिए अभी हम पुदीने का पानी बना लेंगे। अभी हम इस पाउडर को भी एक बाउल में डाल देंगे और अभी हम इसमें भी थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए एक मिनट में ही पुदीने का पानी रेडी हो जाएगा। अगर हम घर में बनाने लगें तो कितना टाइम लगता है आपको पता है। वो फिर धनिया पत्तों और ध-, पुदीना को पीसना पड़ेगा, हरी मिर्च सब कुछ डाल के फिर उसको छानना पड़ेगा, फिर उसमें सारे मसाले सब कुछ डालना पड़ेगा। देखिए कम मसालों में ही इतना सब कुछ रेडी हो जाएगा आपका और ज़्यादा कुछ बर्तन भी नहीं पड़ेंगे और इसमें सब कुछ होता है, आपको कुछ डालने की भी ज़रूरत नहीं है। और एक मिनट में ही पुदीने का पानी रेडी हो गया है। चलिए अभी हम इसको दूसरी तरफ रख देंगे। देखिए मैंने इतना पतला इसको रखा है। चलिए अभी हम खजूर और इमली की चटनी बना लेंगे। देखिए मैंने इधर छोटा एक बाउल ले लिया है। अभी हम इसमें पाउडर डाल देंगे और 2-3 छोटे चम्मच ही पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए, इमली की चटनी भी बन के रेडी है। चलिए अभी हम आलू की स्टफिंग बना लेंगे। देखिए, मैंने बॉईल किए हुए मटर ले लिए हैं। अभी हम इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए आलू। देखिए, मैंने आलू को डाल दिया है। अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ही चाट मसाला। अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने आलू की स्टफिंग बना के रेडी कर लिया है। चलिए अभी हम पूरियों को तल लेंगे। देखिए, मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल के ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। चलिए अभी हम इसमें पूरियों को डाल देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे पहले, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे पूरियों को अच्छे से तल लेंगे। देखिए, माशाल्लाह पूरियाँ तल चुकी हैं। अभी हम इसी तरह दूसरी पूरी को भी तल लेंगे। एक पैकेट में पचास पूरियाँ आ जाएंगी। आराम से दो से तीन लोग panipuri को खा सकते हैं इसमें। देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं ये पूरियाँ। देखिए माशाल्लाह 10 मिनट में सब कुछ बन के रेडी है। पूरियाँ मैंने तल ली हैं और पुदीने का पानी, इमली की चटनी और खट्टा मीठा पानी। देखिए 10 मिनट में सब कुछ बन के रेडी है। अगर आपको panipuri पसंद है तो आप इस बॉक्स को लेकर के ज़रूर ट्राई करें। बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी ही आप घर पे बना लोगे। अगर बाहर खाना आपको पसंद नहीं है और panipuri आपको पसंद है और खाना बाहर पसंद नहीं है तो आप इस बॉक्स को लेकर के ज़रूर ट्राई करें। बहुत टेस्टी और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाएंगे। अगर आप इतना सब कुछ घर में बनाने बैठ जाएं तो कितना टाइम लगता है आपको पता है। पूरी बनाने के लिए तो बहुत टाइम लगता है और फिर खट्टा मीठा पानी बनाने के लिए तो आपको इमली और गुड़ को फिर पका पका के पकाना पड़ता है और फिर उसमें मसाले डालने पड़ते हैं, बहुत टाइम लग जाता है और बर्तन भी बहुत पड़ते हैं। देखिए बहुत इजी तरीके से मैंने इधर बना लिया है। आप उस बॉक्स को लेकर आएँ और अपने घर पे बना के एंजॉय करें। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।